हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ विजया और आप देख रहे हो विजया's क्रिएटिव गार्डन। फ्रेंड्स, आज जो है हमने अपने पुराने कुर्ते से और एक चुन्नी से बहुत ही बढ़िया मिक्सी का कवर बनाया है और ये पर्दा बनाया है। साथ में आपको जो है ये टेस्टी मेवा पाग यानी कि मेवा कतली या कहिए Energy Bar भी बनाना बताएंगे फ्रेंड्स, जो कि बहुत जल्दी बन जाता है। तो इसके लिए सबसे पहले हम अपनी मिक्सी उठा लाए हैं क्योंकि शुरुआत इसी से करेंगे। और साथ में अपना ये पुराना kurta, kurta मेरा ये बहुत अच्छा था, बस थोड़ा सा टाइट हो रहा था तो मैंने सोचा कि इसको चलो कोई यूज़ किया जाए क्योंकि इसका कपड़ा बड़ा प्यारा लगता है मुझे। तो सबसे पहले हम अपने कवर का नाप ले लेते हैं और नाप जो है कपड़े से बेटर है कि पहले कागज़ में काट लें ताकि जो गड़बड़ी रहे इसी में हम लोग ठीक कर लें इसको। तो मिक्सी का जो साइड वाला हिस्सा है ना, ये वाला देखिए ऐसे इसको लेटा करके नाप लेना है। ये इस तरीके से किनारे से बिल्कुल इसको कर लीजिए, लगा लीजिए और इसी से जो है मार्कर से निशान लगा लीजिए और फिर इसी को हम लोग को उतार लेना है कपड़े पर। ये देखिए कितनी आसानी से ले लिया ना। अब इसको जो है थोड़ा सा ज़्यादा हम बढ़ा लेते हैं ताकि जब सिलाई करेंगे ना तो थोड़ा सिलाई के लिए भी कपड़ा चाहिए। तो मैंने बस आधा सेंटीमीटर, थोड़ा सा आधे सेंटीमीटर से भी बढ़ा करके मतलब ज़्यादा ले लिया है ताकि एक्स्ट्रा कपड़ा रहे सिलाई करने के लिए। बस काट लिया। अब इसको हम इसमें काट लेंगे लेकर के। देखिए डबल लिया है क्योंकि दो बनने हैं पार्ट्स ना, आगे का और पीछे का। तो नीचे का ये हम काट लेते हैं पहले। वैसे तो इसको रख सकते हैं लेकिन फ्रेंड्स मेरी जो मशीन है ना बहुत मोटे कपड़े पर चलती नहीं है। और जो नीचे का इसका वो निकला है ना वो भी मेरे काम का है, उसको मैं फेंकूंगी नहीं। और बस किनारे से रख करके ये पैटर्न मैंने ऐसे देखिए इसमें रखा, इसको निशान लगा लेते हैं। ये फ्रेंड्स ये छोटी छोटी चीज़ें हम लोग करते हैं ना, निशान लगाना, मार्क करना, ये सब फ्रेंड्स बड़े फ़ायदा रहता है इससे, कटिंग वगैरह बिगड़ती नहीं है। ये इसको ऐसे डार्क कर लिया, अब इसको काट लेते हैं कैंची से हम। और देखिए थोड़ा बढ़ा कर ही मैंने मार्क लगाया था तो इसमें बढ़ा, वैसे ही बस काट रहे हैं, अब इसमें नहीं बढ़ा रहे हैं हम। ये मिक्सी का शेप पूरा रेडी हो गया ना, देखिए कट करके ये निकल आया है। ये देखिए दो पार्ट्स में आए हैं, ये एक इधर लगेगा, एक पीछे की तरफ लगेगा। अब मुझे फ्रंट का यहाँ का ऊपर का हिस्सा लेना है। तो सबसे पहले जो मैक्सिमम चौड़ाई है जहाँ पर मिक्सी की ना, वो हमने ले लिया है। मेरी सिक्स सिक्स एंड हाफ है, लेकिन हम सेवन इसको ले लेंगे। अब जो है ये ले लेते हैं। मुझे एक अब हम लोग को स्ट्रेट पट्टी काटनी होगी जो कि इसकी जिसकी की लंबाई ये होगी, जो इसमें मेजरमेंट जैसे मैं कर रही हूँ, ये बिल्कुल स्ट्रेट पट्टी कटेगी।
ये तो ये मेरी आई है thirty centimetre, sorry thirty inches inches है फ्रेंड्स। ये जो है सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस है। तो मैंने सिक्स पॉइंट फाइव को पूरा सेवन कर लिया है और थर्टी को थर्टी वन ले लेंगे। कुर्ते की जो है मैं ऊपर की जो बाहें वगैरह हैं और गला है वो हिस्सा हटा दिया है। अब देखिए सीधे से पट्टी यहाँ से मैं ऐसे काट ले रही हूँ लेकर के। ये यहाँ से मैंने पूरा सेवन इंचेस ले लिया है इसको। और फ्रेंड्स ये बहुत आसानी से बन जाता है झटपट, कोई टाइम नहीं लगता है। मुझे बनाने में हाफ एन आवर लगे थे इसको। शो मैं जल्दी थोड़ा कर रही हूँ आपको। अगर आपके पास पतला कपड़ा है तो दोहर के भी कर सकते हो आप। ये देखिए इसको ऐसे लगाना होगा। पहले हम अपनी सिलाई मशीन तो उठा लें। <laughs> ये सिलाई मशीन भी आ गई है। अगर आपके पास बहुत पतला कपड़ा है ना तो उसको डबल करके अस्तर करके भी लगा लीजिए, नहीं तो सिंगल ही रहने दीजिए। क्या मिक्सी के संग हम लोग को कवर करना होता है ताकि दाग धब्बे ना लगें। ग्रीस के किचन में रहती है ना तो तेल वेल के निशान लग जाते हैं इसमें, पता नहीं चलता धीरे धीरे। अब देखिए अगर आप बिगनर हो ना, देखिए उल्टा हिस्सा जो है मैंने ऊपर रखा है, सीधा हिस्सा अंदर कर दिया है कपड़े का, और ये वाले का भी मैंने जो था सीधा वाला था वो अंदर कर दिया है ताकि सिलाई जो है वो उल्टे हिस्से में ही आए। अब यहाँ से ऐसे पकड़ करके मुझे पूरा इसके सिलते चलना है यहाँ। अगर आप बिगनर हो तो यहाँ पर आप बेबी पिन्स, जो बॉबी पिन्स आती हैं ना, इनको भी ऐसे टक कर सकते हो, नहीं तो हाथ से पहले ना कच्चा कर लीजिए। फ्रेंड्स ये बहुत आसानी से सिल जाता है। बस पूरे कॉर्नर पर कॉर्नर मिलाते रहिए। देखिए जो पट्टी है हम लोग की लंबी वाली वो तो स्ट्रेट है, बस हम लोग को इसी के कॉर्नर पर ऐसे पूरा मिलाते चलना है, नीचे तक पूरी पट्टी ये ऐसे ही आ जाएगी। जब आप हाथ से एक बार कच्चा कर लोगे ना, फिर मिक्सी चलाना ठीक, मिक्सी नहीं मशीन, हाँ मशीन चलाइएगा ठीक रहेगा फिर आपका। बस उसमें कुछ नहीं करना, बस सीधा सीधा सिलते चलना है। और वो डिज़ाइन कटी हुई है ना तो वो जो सीधी पट है वो वो अपने आप ही उस पर फिट हो जाती है जा कर के। ये देखिए मेरा ये बन गया, एक हिस्सा मैंने इसको जोड़ दिया है। अभी मैं डायग्राम से आपको और क्लियर कर दूंगी ताकि क्लियर हो जाए आपके। अब दूसरा वाला जो पोर्शन है इसको भी मैं यहाँ से इसको जोड़ ले रही हूँ। ये देखिए इसको, इसको भी सेम वैसे ही मेथड से जोड़ना है नीचे से, एक पट्टी के दूसरी साइड में। यहाँ से देखिए ऐसे करके इसको सिलते जाएंगे, वैसे ही सेम तरीके से बिल्कुल सिलना है। और नीचे से तो ओपन रहेगी ही ना, <clears throat> सॉरी, ये बस ऐसे मारते चलना है।
ये मिक्सी पर भी हम डाल के भी देख रहे हैं ताकि कुछ गड़बड़ी रहे तो मैं लगे हाथ अभी ठीक कर लूँ। ये थोड़ा सा मेरा लंबा हो रहा है तो मैं नीचे से थोड़ा थोड़ा मोड़ दूँगी, यहाँ से सिलाई मार देते हैं, फिर आपको अभी शो करेंगे बाद में हम। अब फ्रेंड्स ऐसे ये था ना, ये दो हिस्से देखिए कपड़े के मैंने काटे थे और ये वाली जो दिख रही है लंबी पट्टी, ये आगे का हिस्सा था, पीछे का धर का, ये पट्टी है लंबी वाली, ये थर्टी सेंटीमीटर की है, उसको मैंने इस तरीके से पूरा सिला है। अब इसके जस्ट पीछे जो है दूसरा वाला सिल गया है तो अपने आप ही मतलब वो हो गया है। ये फ्रंट वाला हिस्सा आगे है। कोई भी पट्टी आप मतलब ये जो पीस है फ्रंट में रख सकते हो, मतलब जो लाइनिंग वाला है वो स्ट्रेट पट्टी है जो कि इस तरीके से जुड़ गई है पूरे में। इधर दोस्तों ये मैंने पर्दा भी सिल लिया है, अपना छोटा पर्दा सिला है, इसमें जोड़ लगाया था हमने क्योंकि कपड़ा कम पड़ गया था। तो और जो आपको पिंक दिख रहा है ये चुन्नी का कपड़ा है, मेरी पुरानी चुन्नी को इसको मैंने डबल करके लगाया है। एक्चुअली मैं जहाँ और इसके बीच में जो मेरी पहले टुकड़ा निकला था वही से मैं डोरी बनाऊंगी। तो चलिए अब किचन में ले चल कर इसको डाल देते हैं हम। ये मेरी वही वाली रैक है जो मैंने पेंट करी थी उस दिन आपके सामने, उसमें जो है मैंने कि ख़राब ना हो तो इसलिए मैंने दूसरा बोर्ड लगा दिया है। ये mixy cover मेरा इसके पास ये ऐसे आ गया है। तो फ्रेंड्स मुझे तो बड़ा प्यारा <laughs> लग रहा है, अपना आपको कैसा लग रहा है ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और ये मेरा पर्दा देखिए कितना बढ़िया हो गया है, हाइट बढ़ाने के लिए मैंने कपड़ा लगा दिया है ऊपर से भी। और फ्रेंड्स जो मैंने अपने कुर्ते से नीचे की डोरी काटी थी वो देखिए ऊपर उसको मैंने बांधने में यूज़ कर दिया है। तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मेरे एक कुर्ते से दो दो आइटम रेडी हो गए हैं। अब नेक्स्ट आइटम आपको हम बताना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने दो दो कढ़ाइयाँ चढ़ा दी हैं और दोनों में ही काम होगा, इसलिए बहुत जल्दी पंद्रह बीस मिनट में हो जाएगा फ्रेंड्स। तो सबसे पहले जो है अब मैं जो है ना Energy Bar बनाऊंगी, या मेवा कतली कह सकते हैं और या फिर कहिए मेवा पाग। ये तो इसमें जो है मैंने एक कटोरी ले लिया, कोई भी एक कटोरी आप ले सकते हो, उसी का मेजरमेंट चलाना है। तो यहाँ पर मैंने दो कटोरी चीनी डाल दी है। दो कटोरी चीनी में मैंने जो था डेढ़ कप, डेढ़ कटोरी ही पानी डाला है। यहाँ मैं चाशनी बना रही हूँ, चाशनी बनाने को चढ़ा दिया है। कढ़ाई में, दूसरी कढ़ाई में एक चम्मच जो है देसी घी डाला है। यहाँ पर मैंने जो था सूखा जो नारियल आता है ना उसको महीन महीन काट दिया है। थोड़ा सा मैंने ये लिया, मखाना लिया है, और मैं जो खरबूजे के बीज, तरबूजे के बीज, जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट हो, जितनी भी मात्रा में हो, कम ज़्यादा वो ही काट लीजिए। मेरी जितनी भी मेवा है ना ये चार कटोरी है, वही जो कटोरी आपको दिखाई थी ना वही कटोरी है। तो चार कटोरी में मैंने जो था दो कटोरी ये चाशनी के मतलब चीनी डाल करके चाशनी बना रहे हैं हम। तो इसी मेजरमेंट पे मैं बनाती हूँ तो मेरा ठीक बनता है।
इसी रेशियो में कि चार कटोरी मेवा है तो दो कटोरी चीनी का चाशनी। इसमें थोड़ा थोड़ा सा मैं भून ले रही हूँ अपने ये जो dry fruits हैं मेरे पास। और ये जो गरी भून रही है, सूखी वाली गरी को मैंने पतला पतला काटा है, आप कद्दूकस भी कर सकते हो। हमें क्रंच अच्छा लगता है तो इसलिए मैंने थोड़ा सा पतला पतला काट दिया है। और बहुत हल्का ही भूनना है, मुश्किल से आप कहिए कि एक मिनट तक बस, उससे ज़्यादा नहीं भूनना है। मेरी आखिरी वाली कुछ ब्राउन सी हो रही है वैसे। अब घी जो है ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया है, तो इसी में थोड़े बहुत में जो मखाने हैं ये भी रोस्ट कर दे रहे हैं। गैस की आंच का ध्यान रखिएगा, तेज़ ना हो, मेवा जल जाएगा तो बहुत टेस्ट ख़राब होगा। फिर बाद में मैंने ये जो थोड़े थोड़े मेरे पास खरबूजे के, तरबूजे के बिया थे वो भी डाल दिए हैं। ये चाशनी भी ऑलमोस्ट रेडी हो रही है। और ये ढकना इसलिए दोस्तों ज़रूरी है क्योंकि जो खरबूजे तरबूजे के बीज हैं ना, पड़पड़ा करके ऊपर आते हैं, तो इसलिए इसको कवर ज़रूर कर दीजिएगा। गैस बंद कर दी है, उधर ट्रे को भी मैंने ग्रीस कर दिया है थाली को अपनी। अब ये जो है हल्के से रोस्ट हो जाएंगे। इधर जो है मैं काजू और बादाम को थोड़ा सा दरदरा दरदरा पीस रही हूँ। इसको पाउडर आप बना सकते हो, लेकिन हमें पाउडर अच्छा नहीं लगता है। ये जो है चाशनी बनाना है, जो एक तार की बनाना है, एक तार से थोड़ी ज़्यादा हो जाए, मतलब दो तार की ना हो, एक तार। देखिए एक तार ये मेरा बन गया है। दो तीन मिनट मैं चाशनी को और रखूँगी, उसके बाद वो रेडी हो जाएगी मेरी, बस दो तीन मिनट, ज़्यादा नहीं। सारे मेवा मिक्स कर दे रहे हैं इसी में। अगर ये आपको लग रहा है कि आपकी चाशनी बहुत ज़्यादा हो रही है तो फ्रेंड्स कढ़ाई में ही छोड़ दीजिए, गैस की आंच में ये सब थोड़ी देर में सोख लेगी, सब वो गाढ़ी होती जाएगी। और ये ठंड गरम ही गरम इसको आप वही ग्रीस करी हुई जो आपकी थाली थी ना उसी में पलट दीजिए। ठंडी जहाँ हो जाएगी सब जम जाएगी आपकी, तो ठंडा होने से पहले ही ये काम कर दीजिएगा। थोड़ा सा प्रेशर दे करके इसको दबा दीजिए तो पूरा ये आपका मेवा पाक तैयार हो गया है फ्रेंड्स। ये बहुत टेस्टी है और इसको आप बहुत दिन तक रख सकते हो, महीना भर से ज़्यादा रख सकते हो। और अगर आपके यहाँ चीनी नहीं खाने को रहता है तो आप जो है इसमें गुड़ भी डाल सकते हो। गरम ही गरम इसको काट लीजिएगा, थोड़ा सा पीसेस कर लीजिएगा जो भी साइज़ के चाहें, क्योंकि ठंडा होने में तोड़ना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है इसको। तो फ्रेंड्स ये रेडी हो गई है, ठंडी भी बिल्कुल हो गई है। तो बस अब मैं इसको भर के रखूँगी। काफ़ी दिन चलती है, तो आप चीनी की जगह गुड़ भी यूज़ कर सकते हो, चाहे तो आप पिसी इलायची का डाल दीजिए, कुछ भी डाल दीजिए, वो आपकी टेस्ट पर है। जायफल का पाउडर भी डालते हैं, लेकिन हमको जो है ऐसे ही प्लेन पसंद है। तो बस इस डिब्बे में मैं भर कर के रख देती हूँ छोटे छोटे पीसेस, जब जितना मन हो तो फ्रेंड्स खाइएगा। कैसी लगी है आपको बताइएगा कमेंट करके। फिर मिलते हैं आपसे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।